प्रगति और विकास का,
आस और विश्वास का,
जन जन के जीवन की खुशहाली का दर्पण,
जन जन के जीवन की खुशहाली का दर्पण।
ये है KRISHI DARSHAN,
ये है KRISHI DARSHAN,
ये है KRISHI DARSHAN.
किसान भाइयों नमस्कार। भारत सरकार के कृषि मंत्रालय के कार्यक्रम KRISHI DARSHAN में आप सभी किसान भाइयों का स्वागत है। मोटा अनाज एक समय में हमारे पूर्वजों के खान-पान का हिस्सा हुआ करते थे, जो आज हमारी थाली से बिल्कुल गायब हो गए हैं। इस भोजन को हमने तो अपनाना छोड़ दिया, लेकिन साथ ही दुनिया ने इसे अपनाना शुरू कर दिया है। क्या आप जानते हैं मोटे अनाज के क्या-क्या फ़ायदे, क्या-क्या खूबियां हैं? इसकी खेती कम पानी में की जा सकती है, मेहनत की भी ज़्यादा आवश्यकता नहीं पड़ती है और साथ ही खराब मिट्टी में भी उग जाते हैं। और भी क्या-क्या खूबियां हैं, क्या-क्या फ़ायदे हैं, बताएंगे आपको, लेकिन सबसे पहले आइए देखते हैं खबरें खेती की।
किसान भाइयों नमस्कार, खबरें खेती की में आपका स्वागत है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं खेती से जुड़ी आज की कुछ खास खबरों पर। अब किसानों के खेतों में उड़ेंगे ड्रोन, पशुओं का करंट और कीटों से करे बचाव। किसानों का मित्र कीट है ट्राइकोग्रामा। मिर्च की फसल देगी किसानों को भरपूर मुनाफा और फल सब्जियों की करें उचित डिब्बाबंदी और पैकिंग। सरकार फसल मूल्यांकन और कीटनाशकों के छिड़काव के लिए खेती में ड्रोन के उपयोग को बढ़ावा दे रही है। इसे देखते हुए आईसीएआर ने राज्य कृषि संस्थानों के लिए 11 ड्रोन मंजूर किए हैं। खेतों में अब ड्रोन उड़ान भरते नजर आएंगे। इसके लिए भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने प्रदेश के 11 कृषि संस्थानों के लिए ड्रोन खरीद संबंधी प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान कर दी है। इन संस्थानों में 5 कृषि विज्ञान केंद्र, 2 विश्वविद्यालय और 4 आईसीएआर के कृषि संस्थान शामिल हैं। कृषि विशेषज्ञों ने बताया कि कृषि संस्थानों को मिलने वाले ड्रोन का लाभ किसानों को भी मिलेगा। ड्रोन तकनीक की जानकारी देने के लिए किसान प्रशिक्षण और तकनीकी प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे ताकि किसानों को कृषि में ड्रोन की उपयोगिता के बारे में जानकारी मिल सके। गौरतलब है कि केंद्र सरकार ने चालू वित्तीय वर्ष के बजट में कृषि संस्थानों, एफपीओ, कस्टम हायरिंग सेंटर और किसान समूहों को ड्रोन पर 50 से 75 फीसदी तक अनुदान उपलब्ध कराने की घोषणा की थी। गौरतलब है कि सरकार फसल मूल्यांकन, भूमि अभिलेखों के डिजिटलीकरण, कीटनाशकों और पोषक तत्वों के छिड़काव के लिए खेती में ड्रोन उपयोग को बढ़ावा दे रही है, जिससे किसानों की लागत घटाकर उनकी आमदनी को बढ़ाया जा सके।
ये ड्रोन जिन संस्थानों को मिलेंगे वो हैं कृषि विज्ञान केंद्र भीलवाड़ा, गुड़ामलानी, झुंझुनू, पाली और टोंक। आईसीएआर संस्थान है Kajri Jodhpur, DRMR Bharatpur, NRCSS Ajmer और सीआईएएच बीकानेर। वहीं कृषि विश्वविद्यालय है उदयपुर और कोटा। कृषि वैज्ञानिकों ने पशुपालकों को बरसात के मौसम में पशुओं को बिजली के करंट और विषैले जीवों से बचाकर रखने की सलाह दी है। कृषि विज्ञान केंद्र धौलपुर के वरिष्ठ वैज्ञानिक शिवमूरत मीणा ने बताया कि बरसात के मौसम में पशुओं की अधिकतर मौत बिजली के करंट, विषैले कीड़ों के काटने, ज़्यादा हरा चारा खाने, जीवाणु और परजीवी जनित बीमारियों से होती है। ऐसे में पशुपालकों को सतर्कता बरतनी चाहिए। उन्होंने बताया कि पशुओं को गीला चारा और दाना नहीं खिलाएं, हरा चारा निर्धारित मात्रा में ही दें, हरा चारा साफ होना चाहिए, पशुओं को साफ सुथरा पानी पिलाना चाहिए। इसके अलावा यदि पशु आवास के आसपास बरसात का पानी इकट्ठा होता है तो पानी निकासी का इंतजाम करना चाहिए। वहीं अगर दूध की बात करें तो जहां दूध दोहन करते हैं वहां का फर्श साफ रखें। दूध दोहन के तुरंत बाद दुधारू पशु को नीचे बैठने न दें। दूध निकालने से पहले और बाद में साफ गर्म पानी में जंतुनाशक दवा की कुछ बूंदें डालकर साफ कपड़े की मदद से पशु के थन और अयन को साफ करें ताकि थनैला रोग से पशु को बचाया जा सके। ट्राइकोग्रामा एक परजीवी मित्र कीट है जिसका उपयोग कर फसलों में लगने वाले विभिन्न कीटों का प्रभावी नियंत्रण किया जा सकता है। प्रकृति में कीट हर जगह पाए जाते हैं। इनमें से कुछ लाभदायक होते हैं तो कुछ नुकसान पहुंचाने वाले होते हैं। इन दोनों तरह के कीटों का प्रकृति में एक संतुलन सा रहता है। ट्राइकोग्रामा अंड एक परिजीवी मित्र कीट है, जैविक नियंत्रण विधि का प्रभावी कारक है। ये आकार में इतना छोटा होता है कि एक आलपिन के सर पर आठ से दस वयस्क एक साथ बैठ सकते हैं। इस अंड परिजीवी का उपयोग कर गन्ना, धान, मक्का, कपास, टमाटर, बैंगन में लगने वाले इस समूह के विभिन्न कीटों जैसे तना और फलछेदक का प्रभावी नियंत्रण किया जा सकता है। ट्राइकोग्रामा परजीवी का जीवन चक्र गर्मी में आठ से दस दिन और सर्दी में नौ से बारह दिन में पूरा होता है। ट्राइकोग्रामा परजीवी को परपोषी के अंडों पर तैयार कर ट्राइकोकार्ड के रूप में उपलब्ध कराया जाता है। एक कार्ड पर लगभग बीस हजार परपोषी के अंडे होते हैं, जिनमें ट्राइकोग्रामा परजीवी अपने अंडे देकर जीवन चक्र प्रारंभ करता है। प्रारंभ में ये अंडे हल्के रंग के होते हैं, बाद में ये काले रंग के हो जाते हैं। हर ट्राइकोकार्ड पर इन परजीवियों के निकलने की संभावित तिथि अंकित होती है। खेत में परजीवियों का समान रूप से विचरण हो, इसके लिए ट्राइकोकार्ड की पहली स्ट्रिप खेत की मेड़ से पाँच मीटर की दूरी पर लगानी चाहिए। एक हेक्टेयर में करीब सौ जगहों पर इन स्ट्रिप को लगाना चाहिए।
जैविक विधि से मिर्च की खेती कर किसान भाई कम समय व मेहनत में अधिक उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं, साथ ही भरपूर मुनाफा भी कमा सकते हैं। मिर्च को खरीफ सीजन की एक प्रमुख सब्जी माना जाता है, जिसे सुखाकर मसाले के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। वैसे तो साल में कई बार मिर्च की फसल लगाई जाती है, लेकिन मानसून में इसकी खेती करके बम्पर उत्पादन लेने में मदद मिलती है। इस दौरान मिर्च की बुवाई से लेकर तुड़ाई तक सभी काम सावधानी से करने चाहिए। खासकर मिर्ची की बुवाई के लिए उन्नत किस्मों का ही चयन करना चाहिए, जिससे फसल में जोखिम की संभावना कम रहे। मध्यम वर्षा वाले स्थानों पर मिर्च की फसल लगा सकते हैं। इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि ज़्यादा बारिश और ज़्यादा गर्मी से भी फसल को नुकसान हो सकता है। इसकी अच्छी फसल के लिए मिट्टी में पोषण की कमी को पूरा करने में खाद, उर्वरक अहम भूमिका अदा करते हैं। ऐसे में खेत तैयार करते समय 50 क्विंटल वर्मी कंपोस्ट या 80 से 100 क्विंटल गोबर की खाद को प्रति एकड़ खेत में डालना चाहिए। वहीं मिट्टी की जांच के आधार पर खेत में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश की उचित मात्रा का भी इस्तेमाल करें। बागवानी फसलों से अच्छा उत्पादन लेने के बाद सही तुड़ाई के साथ उचित डिब्बाबंदी और पैकिंग कंटेनर का इस्तेमाल करना भी जरूरी है। कृषि विशेषज्ञों की माने तो चाहे कीट रोगों की निगरानी हो या फल सब्जियों की तुड़ाई का तरीका, ज़्यादातर किसान इन्हीं कामों में लापरवाही कर जाते हैं और उन्हें इसका नुकसान उठाना पड़ता है। अगर हम तुड़ाई के समय होने वाली आम गलतियों से बचें और कुछ सावधानी रखें तो हम फल सब्जियों की क्वालिटी बरकरार रखते हुए अपनी उपज को मंडियों में पहुंचा सकते हैं। विशेषज्ञों के मुताबिक लंबे समय तक उपज को सहेजने के लिए सुबह या शाम के समय फल सब्जियों की तुड़ाई का काम करना चाहिए। ये दिन के ठंडे समय में होती हैं, जो फल सब्जियों की गुणवत्ता के लिए बेहद ज़रूरी है। तेज धूप या बारिश में फल सब्जियों की तुड़ाई ना करें। ऐसे में नमी की मात्रा बढ़ने से उपज खराब होने का खतरा बना रहता है। अक्सर कई फल सब्जियों की तुड़ाई सही तरीके से नहीं हो पाती, जिससे मंडियों तक पहुंचने से पहले ही उत्पाद में सड़न पैदा हो जाती है। इस समस्या से बचने के लिए कटर, कैंची या सही यंत्र की मदद लेकर तुड़ाई की जा सकती है। तुड़ाई के तुरंत बाद इन्हें छायादार स्थान पर रखें। ढेर बनाने पर नमी बढ़ने और इनके दबाव से फल सब्जी खराब होने का खतरा रहता है। ऐसी स्थिति में फल सब्जियों को तुरंत टोकरियों में भरें, जिससे सही प्रकार उठाकर उपज को पैकिंग के लिए ले जाया जा सके। इसके बाद उत्पाद को उचित डिब्बाबंदी, कैरेट और पैकिंग कंटेनर में रखकर ही मंडियों की तरफ रवाना करें।
किसान भाइयों, खबरें खेती की में आज बस इतना ही। आप देखते रहिए KRISHI DARSHAN. नमस्कार।
कार्यक्रम में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मोटे अनाज की खेती के फायदे क्या-क्या हैं, बाजरे की पौष्टिकता और इसके बहुआयामी लाभ क्या हैं, आइए जानते हैं रारी दुर्गापुरा के विशेषज्ञों की राय। देखिए आज की हमारी ये विशेष रिपोर्ट।
बाजरा राजस्थान की एक खरीफ की मुख्य फसल है और इसका जो एरिया है, क्षेत्रफल है, वो भारत में जो पूरा बाजरा प्रोडक्शन पैदावार होती है उसका आधा एरिया राजस्थान कवर करता है और उसकी पैदावार 40 से 45 परसेंट है। क्योंकि खरीफ की ये मुख्य फसल है बाजरा और बाजरा बहुत ही न्यूट्रिशियस क्रॉप है, इसलिए इस पर हम विशेष रूप से ध्यान दे रहे हैं हमारे सेंटर। और हमने यहाँ से करीब 15 किस्में विकसित की है, जिसमें दो बायोफोर्टिफाइड वेराइटीज़ भी लेटेस्ट विकसित की है हमने, जो पूरे देश के लिए अधिसूचित है। बायोफोर्टिफाइड का मतलब है कि हम जो किस्में जो विकसित कर रहे हैं इस फसल में, उसमें आयरन और जिंक के साथ में न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिशनल की जो, जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में उपलब्ध रहता है। बायोफोर्टिफाइड वेराइटी कहलाती है। क्योंकि एज पर विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से जो मेन जो माल न्यूट्रिशन की जो प्रॉब्लम है विश्व के अंदर, उसमें जो 20 रिस्क फैक्टर है उनमें नौवां स्थान आता है अपने आयरन की कमी का और ग्यारहवां स्थान आता है जस्ते की कमी का। क्योंकि आयरन और जिंक की बिल्कुल कमी रहती है, इसलिए करीब भारत को अगर देखें अपने हिंदुस्तान में तो 80% गर्भवती महिलाएं, बावन प्रतिशत करीब जनरल महिलाएं, चौहत्तर प्रतिशत बच्चे दस छः से लेके पंद्रह महीने तक की अवस्था के आयरन की डेफिशिएंसी से जूझ रहे हैं। इसके साथ में ही जो बच्चे हैं पाँच साल से कम उम्र के, वो चौहत्तर प्रतिशत बच्चे जो है जस्ते की कमी पाई जाती है। और आयरन और जिंक की कमी की वजह से परफॉर्मेंस जो है ह्यूमन बीइंग की वो प्रभावित होती है, जिसमें काम करने की क्षमता कम हो जाती है, सीखने की क्षमता कम हो जाती है। इसके साथ में स्टंटिंग जो है बढ़वार कम रहती है। तो उसको देखते हुए बायोफोर्टिफिकेशन स्टार्ट किया हमने क्रॉप्स में, जिसमें बाजरा भी एक क्रॉप है। और हमने दो वेराइटियाँ हमारी, हमारी विकसित की है। बायोफोर्टिफाइड आर एच वी दो सौ तैंतीस है, आर एच वी दो सौ चौंतीस है। इसमें आयरन की मात्रा अस्सी से नब्बे पी पी एम और जिंक की मात्रा चालीस से पचास पी पी एम के करीब है। इसके साथ में ये एक डुअल पर्पज हाइब्रिड है, जिसमें कि ग्रेन की मात्रा 35 क्विंटल प्रति हेक्टर प्राप्त कर सकते हैं और फोडर चारे की मात्रा 75 क्विंटल प्रति हेक्टर प्राप्त कर सकते हैं। और ये पूरे देश के लिए अधिसूचित की गई है। बाजरा न केवल आयरन और जिंक इसमें ज़्यादा पाया जाता है, बल्कि आज कई आज के परिदृश्य में जो बाजरा है वो क्लाइमेट चेंज जो है स्मार्ट फूड क्रॉप के नाम से भी जानी जाती है, क्योंकि ये बहुत ही ड्राउट और अपने सैलिनिटी टॉलरेंट क्रॉप है। इसके साथ में इसमें न्यूट्रिशनल है, वो न्यूट्रिशन की जो मात्रा है, जैसे बैलेंस्ड अमीनो एसिड पाया जाता है, फाइटो अमीनो एसिड पाया जाता है, इसके साथ में ही ग्लूटेन फ्री प्रोटीन पाया जाता है। इसको देखते हुए ये जो हमारी जो बाजरा की जो क्रॉप है, बाजरा की जो फसल है, वो बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट फूड के रूप में इसको जाना जाता है। और हमारी जो ये जो किस्में हमने जो विकसित की है, बायो फोर्टिफिकेशन विकसित, ये जीएमओ प्रोडक्ट नहीं है, मतलब जेनेटिकली मॉडिफाइड जो प्रोडक्ट है आजकल जो कि कॉटन वगैरह में विकसित की गई है, जो कई कई बार हार्मफुल होती है, ये जीएमओ प्रोडक्ट नहीं होकर के ये हमारा जो अवेलेबल जो जर्म प्लाज्म है, जो हमारे वेरिएबिलिटी ऑलरेडी मिल है हमारे इसमें अवेलेबल है जर्म प्लाज्म में, हमने उसी से इनको विकसित किया है दोनों किस्मों को। और इस पर हमारा सेंटर जो है वो लगातार बायोफोर्टिफिकेशन पे काम कर रहा है। और इनका बीज का उत्पादन का जो कार्यक्रम है सीड प्रोडक्शन का, वो हमारा state seed corporation RSSC और एनएससी दोनों इसका सीड प्रोडक्शन प्रोग्राम गए समर में भी लिया था और अब नेक्स्ट समर का भी ये प्रोग्राम बना रहे हैं।
मुख्यतः हम लोग गेहूँ पे, जौ पे, सरसों पे और मूंगफली में, ज्वार में, इस पर हम लोग काम कर रहे हैं खरपतवार प्रबंधन के ऊपर। अभी तक जो हमने टेक्नोलॉजीज निकाली है खरपतवार प्रबंधन पे, उसमें मुख्यतः मूंगफली जो अभी फसल चल रही है उसमें मौथा का जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती है, तो मौथा के प्रबंधन के लिए हमने टेक्नोलॉजी निकाली है। और जो बाजरा है, बाजरा हमारे राजस्थान की मुख्य फसल है, उसमें भी मौथा और अन्य जो खरपतवार है उसके प्रबंधन के लिए हमने बहुत सारी टेक्नोलॉजीज डेवलप की है। और किसान भाइयों के लिए हमने यहाँ पे एक खरपतवार संग्रहालय भी विकसित किया है, जिसमें सौ से अधिक खरपतवारों का संग्रहालय है, जिसमें वो किसान भाई आके अपना जो भी खरपतवार उनके खेत में आते हैं, आके देखें और वो कौन सी फसल में आते हैं उसके हिसाब से हम उनको उसका समाधान बताते हैं। अभी आप जो यहाँ पे अभी रिसर्च ट्रायल चल रहे हैं खरपतवार प्रबंधन के ऊपर, तो मूंगफली, ग्वार, मूंग और ज्वार, इसके ऊपर हमारे अभी रिसर्च ट्रायल चल रहे हैं। और जो हमने पिछले साल तक जो भी टेक्नोलॉजी निकाली है, तो मूंगफली में एक पेंडामेथिलिन और इमिडाथापर का जो रेडीमिक्स आता है, उसका प्री इमरजेंस हम लोगों ने डालते हैं साढ़े सात सौ ग्राम ए पर हेक्टेयर, उससे मौथा तक का जो खरपतवार है वो भी प्रबंधन उसका हो पाता है। अब बात करते हैं बाजरा की, जो कि अभी इस टाइम फसल चल रही है। तो बाजरा में हम एट्राजिन डालते हैं प्री इमरजेंस, और उसके बाद एट्राजिन जो करता है, जो चौड़ी पत्ते वाले जो जितने भी खरपतवार हैं उनको नियंत्रण कर लेता है, और बाद में सिर्फ सक्रिय पत्ती वाले खरपतवार आते हैं और उसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग डालते हैं टेम्बोट्रियन। टेम्बोट्रियन क्या करता है, जो मौथा और दूसरी सक्रिय पत्ती वाले खरपतवार है उनका भी कंट्रोल कर लेता है। तो एट्राजिन के बाद खड़ी फसल में टेम्बोट्रियन, ये हमने बाजरा में हमने इसका खरपतवार प्रबंधन का एक रिकमेंडेशन निकाली है। और फिर मूंगफली में हमने निकाल रखा है पेंडामेथिलिन प्लस इमिडाथापर रेडीमिक्स।
अभी जो रिसर्च ट्रायल चल रहे हैं, पोस्ट इमरजेंस में भी हमने जो खड़ी फसल में भी आपको यदि खरपतवार की समस्या आती है तो हमारे रिसर्च ट्रायल चल रहे हैं। आने वाले समय में आपको अभी इमिडाथाइपर जो है वो ऑलरेडी अपने रिकमेंडेशन में है, आने वाले समय में आपको दो तीन और नए मॉलिक्यूल्स हमारे रिकमेंडेशन में आ जाएंगे।
किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे खड़ी फसलों में उर्वरक प्रबंधन। किसान भाइयों, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि हम लोगों को, मनुष्यों को अपने जीवन को सुचारू रूप से चलाने के लिए जिस प्रकार भोजन की आवश्यकता होती है, बिल्कुल सेम उसी प्रकार भी पेड़ पौधों को अपनी दिन, अपने जीवन को चलाने के लिए पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। तो किसान भाइयों, ये पोषक तत्व हम लोग जो मनुष्य हैं, ये तो अपने भोजन से दाल, चावल, सब्जी, रोटी, घी, दूध, अंडा, मांस, इस सबसे हम प्राप्त कर लेते हैं। लेकिन किसान भाइयों, क्या हमने कभी सोचा है कि जो हमारे पेड़ पौधे होते हैं ये इन पोषक तत्वों की पूर्ति कहाँ से करते हैं, कहाँ से इनको ये पोषक तत्व प्राप्त होते हैं? तो किसान भाइयों, ये जो हमारा पेड़ पौधे होते हैं, ये मिट्टी में जो हमारा मृदा जल होता है, मिट्टी में जो जल होता है, उसमें जो घुलनशील अवस्था में पोषक तत्व पाए जाते हैं, उनको जड़ों के द्वारा ये पौधे अवशोषित करते हैं, फिर ये धीरे-धीरे करके पौधे में प्राप्त कराते हैं। लेकिन किसान भाइयों, जैसे कि हमने जो भी हम इस तरह से हमारे जो पौधे हैं, इनको सत्रह पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, जिसमें कुछ मुख्य पोषक तत्व हैं, कुछ द्वितीयक हैं और कुछ सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं। तो टोटल सत्रह पोषक तत्व जो हैं वो पौधे को अपने जीवन को सुचारू रूप से चलाने के लिए आवश्यक माने गए हैं। इन पोषक तत्वों में सबसे पहले नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम ये मुख्य पोषक तत्व कहलाते हैं और कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर ये द्वितीयक पोषक तत्व हैं। कॉपर, आयरन, जिंक, मैग्नीज ये बोरॉन, मॉलिब्डेनम एंड क्लोरीन ये सूक्ष्म पोषक तत्व कहलाते हैं। तो ये सभी पोषक तत्व हम पौधे जो हैं ये मिट्टी से जड़ों के द्वारा अवशोषित करते हैं। अब प्रश्न आता है कि ये पोषक तत्व जो हैं ये मिट्टी में, मृदा में आते कहाँ से हैं, कहाँ से आते हैं? तो किसान भाइयों, जो हमारे उर्वरक हैं और जो हमारे ये खादें होती हैं, गोबर की खाद है, वर्मी कंपोस्ट है, ये सब हम मिट्टी में जब डालते हैं बिजाई से पहले, तो उससे ये पोषक तत्व मिट्टी में आते हैं। लेकिन किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं कि अगर हमने मिट्टी में पोषक तत्व डाल दिया, उसके बावजूद हमारी जो खड़ी फसल है उसमें अगर पोषक तत्वों की हमें कमी दिखाई देती है या हमारी जो फसल है वो अच्छे से मतलब जैसे दिखनी चाहिए वैसी दिखाई नहीं दे रही है, तो फिर हम इन पोषक तत्वों को हम कैसे इनकी पूर्ति करें, खड़ी फसल में कैसे आपूर्ति करें? तो इसके लिए हम आपको बताएंगे कि जैसे आजकल हमारे इन खेतों में बाजरा लहरा रहा है और मूंग है, मूंगफली है, ग्वार है, ये सब हमारी अभी जो मुख्य क्रॉप्स हैं यहाँ की राजस्थान की, वो आजकल ये लगी हुई हैं। तो अगर हमें बाजरा में दिखाई देता है कि पत्तियां पीली हो रही हैं या फिर हमारा बाजरा जैसा दिखना चाहिए वैसा अगर हमें नहीं दिखाई दे रहा है, तो इसके लिए कुछ जल विलेय उर्वरक आते हैं जो कि हंड्रेड परसेंट, सौ प्रतिशत जल विलेय हैं।
और पूर्ण रूप से घुलनशील हैं। तो इन पोषक तत्व हैं, ये जल विलय उर्वरक को हम डाल के इनका छिड़काव करके हम उसकी आपूर्ति को पूरा कर सकते हैं। जैसे कि विभिन्न प्रकार के जल विलय उर्वरकों के बारे में मैं आपको बताती हूँ। जैसे उन्नीस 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 एन पी के के ग्रेड हैं, अट्ठारह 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 हैं और जीरो जीरो पचास हैं। जैसे उन्नीस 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 में नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम तीनों पोषक तत्व उन्नीस उन्नीस प्रतिशत पाए जाते हैं। तो इन पोषक तत्व, इन जल विलय उर्वरकों का हम स्प्रे कर सकते हैं। जैसे कि इसका हम दस ग्राम प्रति लीटर की दर से एक टंकी में हम डेढ़ सौ ग्राम प्रति पंद्रह लीटर की जो टंकी आती है उसमें डाल के हम इसका खड़ी फसल में तीस से पैंतीस दिन पे हम बाजरा में हम इसका स्प्रे कर सकते हैं। जिससे कि अगर हमें नहीं भी दिखाई दे रही है किसी पोषक तत्व की कमी तो भी हम इसको डालते हैं तो इससे हमारी दस से पंद्रह प्रतिशत तक हमारी उपज में वृद्धि होती है।
अभी आप देख रहे थे मोटे अनाज की खेती के फायदे। हमें पूरी उम्मीद है कि आपको ये जानकारी जरूर लाभ देगी। आपको कृषि से जुड़ा कोई प्रश्न पूछना है तो हमें पत्र लिख सकते हैं। पत्र लिखने के लिए हमारा पता है कार्यक्रम KRISHI DARSHAN, DD राजस्थान, दूरदर्शन केंद्र जयपुर। आप हमें मेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है KRISHI DARSHAN Jaipur at the rate Gmail dot com. आज के लिए बस इतना ही। फिर से होगी मुलाकात कुछ नए विषय, कुछ नई जानकारी के साथ। अब हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।